क्लास 10 के exercise 1.2 का question number 2 है हमारे सामने हैं जिसमें कि रहा है find the LCM and HCF of the following pair of intersection and verify LCM multiply में HCF equals to product of two numbers हमें LCM सब्सक्राइब करना है जो भी हमें यह पेर्स दिए गए हैं सब्सक्राइब करना है कि इनका LCM और HCF जो भी आएगा उनको अगर multiply करेंगे तो वह किसके को लोगा product of two numbers जो भी जिन भी दो नमबर्स का में LCM और HCF निकाल रहे हैं उनके multiple के equal होगा तो फस्ट से चुरू करते हैं फस्ट है फस्ट में हम एक निकालना है 26 और 91 का LCM और HCF तो फस्ट सबसे पहले क्या करेंगे 26 के जो भी प्राइम फेक्टर होंगे इसके सामने लिखेंगे और 91 के जो प्राइम फेक्टर होंगे इसके सामने निखेंगे HCF और LCM निकालने हैं अब फस्ट टैप होता है इंगे प्राइम फेक्टराइजेशन करेंगे तो 26 के प्राइम फेक्टर करते हैं यह जाएगा सबसे पहले टू से टू वंजा टू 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 थरीजा 6 और 13 जो है यह आपने आप में क्या एक प 3 तरीजा 9 हो जाएगा 1 बच जाएगा 5 से भी नहीं जाएगा क्योंकि लास्ट में 5 हो या 0 तो ही वह 5 से कंप्लेटली डिवाइड होता है उसके बाद करेंगे इसे 7 से 7 यहां पर बचेगा 9 में से 7 को माइनिस करेंगे 2 2 और 1 हो गया 21 ठीक है और 7 तरीजा होता है 21 और 13 मैं उपर बताया है कि अपने आप में प्राइम नंबर है तो थर्टी मंजा थर्टी नाइंटीवन के फैक्टर होंगे वह हो गई सेवन मल्टिप्लाइब में थर्टी तो एच सीएफ पहले निकाल लेते हैं एच सीएफ क्या होगा जो इन दोनों में को मना रहा है ठीक है तो को यहां पर यहां पर बनना तो कहीं से भी एक लेना है चाहे यह ले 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 ठीक है इन सभी को मल्टिप्लाइब करेंगे तो आजएगा हमारा यहां यहां जाएगा थर्टीन टूजाट 26 26 को अगर हम 7 से मल्टिप्लाइब कर देंगे तो यहां जाएगा 182 तो यहां जाएगा हमारा 182 अब हमें इसे वेरिफाई भी करना है इस इडेंटिटी से ठीक है HCF मल्टिप्लाइब में HCF product of the two numbers तो LCM और HCF को मल्टिप्लाइब कर लेते हैं ठीक है LCM मल्टिप्लाइब में HCF LCM मल्टिप्लाइब में HCF LCM है 182 मल्टिप्लाइब में HCF HCF है 13 तो इन दोनों को जब मल्टिप्लाइब करो गया तो आप का अंसर आएगा just a second HCF और LCM इन दोनों को मल्टिप्लाइब करेंगे तो आएगा 2366 2030 366 ठीक है इसी तरह ऐसे 26 और 91 को मल्टिप्लाइब करेंगे product of two numbers ठीक है product of two numbers equals to 26 multiply में 91 जिन भी दो numbers का MLCM निकाल रहे है उनका product मतलब उनका multiple ठीक है तो इन दोनों को multiply करेंगे तो भी हमारा क्या आएगा 2366 तो यह होगा हमारा मतलब यह verify हो गया है कि यह LCM और HCF का multiple और product of two numbers यह दोनों अगर equal है तो हमारे बिल्कुल आंसर जो है यह सही है मतलब HCF और LCM वहारा बिल्कुल सही है इसी तरह ऐसे चलते सैकेंड पर सैकेंड के लिए मुझे यह करना पड़ेगा अगर आपको यह चलते हैं प्राइब इसँपा करेंगे निशना पहले फेले हमें अब दो में आप फैफ अंडर्ड टैन और 92 इनके और इनके सामने लिखेंगे लिए तो पाइफ अंडर्ड तैन के कर लेते हैं सबसे पहले प्राइम फेक्टर अ 2 से करेंगे इसे 2 2 सा 4 1 बचेगा 11 हो जाएगा फिर से 2 5 सा 10 या फिर 7 बचेगा और 10 हो जाएगा फिर से 2 5 सा 10 अब ये 2 से तो होगा नहीं क्योंकि last में क्या है odd number है इसे करेंगे अब 3 से 3 के टेबल में 25 से कम गया था 3 8 सा 24 और 1 बचेगा यहां पर 3 के टेबल में भी नहीं आएगा यह आएगा 5 के टेबल में तो 5 बचेगा और यह हो जाएगा 3 यहां पर बचेगा और 5 यह 35 और 5 के टेबल में 35 को बाता है 7 पर अब 17 जो होता है एक प्राइम नंबर होता है तो यह सिर्फ 17 के टेबल में ही आता है तो इसी तरह से 92 के फैक्टर्स कर लेंगे 92 के फैक्टर्स भी लिग लेता हूं 92 इसे करेंगे हम 2 से तो 24 जा एक 9 में से 8 को माइनस करेंगे बचेगा यहां पर 1 1 और 2 ओगा 12 2 के टेबल में 6 पर आता है 2 6 जा 12 फिर से 2 से करेंगे 2 2 जा 4 2 3 जा 6 और 23 जो होता है यह होता है प्राइम नंबर तो यह सिर्फ 23 के टेबल में ही आएगा 23 बन सा 23 तो इसके फैक्टर क्या हो गई 2 multiply में इसको दूसरी फूर में लिख सकते हैं यहां से क्या होगा ढ़तु में में तू का स्क्वेर में 23 टिक है एक टो क्या होगा है 14 छुग होगा हमारा 17 इसमें और बाकी कुछ भी लग रहा ठीक है इसमें यह इसमें नहीं है इसमें 23 और इसमें नहीं है तो हमारा को मनाया है तो हो जाएगा टू और ल्सी यह होगा ल्सी एम में हम देखें सबसे पहले इन दोनों के ऐसमें यह सबसे चोटा कुछ सा सबसे चोटा प्राइम निमबर हमारा दो था दो की आइस वैल्यू का इसको ले लिए हम टू का स्क्विए में 3 की हाइस वैल्यू उसके वर्टू के बाद क्या रहा है 3 तो 3 की आया एस्ट वैल्यू 3 सिर्फ अकेला ही यहां पर आ रहा है तो म इनकी पावर ज्यादा है, सबसे ज्यादा पावर जोन से में भी हो, चाहे इसमें भी हो, चाहे इसमें हो, उसी को हमने उठा लेना है, और सभी को मल्टिप्लाई कर देना है, तो इसको मल्टिप्लाई करेंगे, तो यह हो जाएगा, 2 का स्क्वेर हो जाएगा, 4 4,000 460 ठीक है यह 4,000 60 यह हो जाएगा हमारा LCM आप इसे वेरिफाई भी कर लेते हैं वेरिफाई करने के लिए क्या करेंगे LCM multiply में HCF equals to first number multiply में second number ठीक है product of two numbers की जगे यह लिख रहाँ आप यह भी लिख सकते हैं ठीक या फिर आप यह लिख लेना product of two numbers तो LCM multiply में HCF LCM कितना है 23,460 multiply में HCF HCF है 2 और first number first number क्या है हमारा यह है 510 multiply में second number second number है 92 तो इनको multiply करेंगे इनको multiply करने पर आएगा 46,920 और इन दोनों को multiply करने पर भी क्या आएगा 46,920 तो हमारा जो answer होगा वो बिलकुल सही होगा और जो हमारा चलते हैं थर्ड के लिए फिर से मुझे रब करना पड़ेगा आप नोट डाउन करना है तो वीडियो को resume कर सकते हैं थर्ड में हमें निकालना है 336 और 54 का LCM तो वही method अपनाएंगे इसमें क्या करेंगे प्राइम फेक्टराइजेशन करेंगे पहलें दोनों की क्या एक तो वालर आएगे ठीक है थर्ड में करना हमें 336 और 54 का LCM और है से find करना और इसे verify भी करना है तो 336 और 54 दोनों का क्या करेंगे हम प्राइम फेक्टराइशन करेंगे तो यह लिखते हैं 336 इसके प्राइम फेक्टर करते हैं इसके प्राइम फेक्टर क्या होंगे निकाल लेते हैं तो टू से करेंगे टू वन बचेगा 13 हो जाएगा और टू से ट्वैल फिर से वन बचेग सब्सक्राइबve उसके नमब थो सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिख सकते हैं यहां पर लिख सकते हैं यहां पर लिख सकते हैं इसी तरह 54 के फैक्टर्स कर लेते हैं 54 के प्राइम एक्टर्स क्या होंगे लिख वर और टूष से करेंगे वटूजद्वा फॉर वन बचेगा फाइफ से फॉर को माइनस करेंगे तो वन और इस फॉर ऑगया 14 और फॉर टेवल में 14 कभाता है 27 अब टू से होगा नहीं होगा 3 से तो 3 के टेबल में 27 का बाता है 9 जा पर 3 के टेबल में 9 आता है 3 जा पर 3 से ही यह होएगा तो 54 के factors होगे यह 54 के factors होगे हमारे 2 multiply में 3 multiply में 3 multiply में 3 3 या फिर हम इसको दूसरी फोर्म में किस तरह देल सकते हैं 2 multiply में 3 की power 3 ठीक है अब निकालते हैं है एच सीए एच सीएफ क्या होगा है एच सीएफ देख लेते हैं में common क्या है इसमें टू आ रहा है इसमें भी टू आ ठीक है तो टू और कोई चीज को मना रही है बागी इसमें इसमें टू है इसमें नहीं है इसमें टू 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 है त्री इसमें आ रहा है और इसमें भी आ रहा है तो तू मल्टिप्लाइब में 3 इसके अलावा और भी कोई ची देखे हैं कि last अंगे हुगा है टुगी फावर टुटी फावर का TOP पर भाल टो यह ले लेंगे किव कि कि पावर फो उस्टे प्राइम नमर कूंछ सा यूज क्रामारा टू आ घख क्वर का यह क्षी पावर यह पर थृगती उसके बाद 7 आ रहा है ठीक है 7 7 के highest power 7 सिर्फ अकेला यहीं पर है तो इसको as it is multiply करें इन सभी को multiply करेंगे 2 की power 4 क्या होता है 2 की power 4 होता है 16 और 3 की power 3 होता है 27 multiply में 7 as it is आ जा जाएंगे इन सभी को जब हम multiply करेंगे तो हमारा answer आएगा LCM आएगा 3024 ठीक है LCM हो गया 3024 अब इसे verify भी कर लेते है verify किस तरह से करेंगे LCM multiply HCF equals to first number multiply में second number product of two number ठीक है यह line जो है product of two number इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं first number multiply में second number तो LCM कितना है 3024 multiply में HCF की value क्या है HCF की value यहां पर आईए 6 equals to first number हमारा 336 और second number multiply कर देना हमे 54 तो 324 324 को 6 में multiply करेंगे तो यह आ जाएगा 18,144 और 336 को हम 54 में multiply करेंगे तो भी हमारा आएगा 18,144 यह दोनों equal हैं तो हमारे जो answer हैं वो LCM और HCF वो गया हैं बिल्कुल सही है verify कर लिया हमें ठीक है यह verify करने का process होता है ठीक है question होता हमारा यहीं पर complete झाहरा यहारा यहीं 3 बाइज करेंगे भाधा-वपल प्रया जाए टो एा गाएगारे